हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, कक्षा 10 के गणित का सबसे महत्वपूर्ण वायरल प्रश्नों को यहाँ पे देखेंगे। फ्रेंड्स, ये जितने भी प्रश्न हैं एक प्रकार का 27 फरवरी के लिए viral paper है, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन आप सभी को कराएंगे, इन सभी क्वेश्चनों को आप ध्यान से देख के इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आप सभी सभी को महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न कराने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने पहला नंबर का सवाल है कि द्विघात समीकरण यक्स स्क्वायर माइनस फोर बराबर जीरो का मूल आपको बताना है। तो मूल बताने का मतलब होता है कि यक्स का मान बताना। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। यक्स स्क्वायर माइनस चार बराबर आपका जीरो दिया है, तो यक्स का मान ज्ञात करना है। तो यक्स स्क्वायर बराबर क्या होगा, चार को पक्षांतर कर लीजिए तो चार हो जाएगा। दोनों पक्षों का वर्गमूल निकाल लीजिए, इसलिए कि यहाँ से स्क्वायर हटाना है। तो देखिए कैसे निकलेगा, तो यक्स स्क्वायर बराबर करड़ी में चार हो जाएगा। देखिए यक्स बराबर कितना हो जाएगा, चार का वर्गमूल कितना होता है तो दो होता है, ठीक है। लेकिन देखिए आप वर्गमूल हमेशा जब भी निकलता है तो प्लस माइनस में निकलता है, तो इसका आंसर जो होगा प्लस माइनस में होगा। तो यक्स का मान कितना हुआ, प्लस माइनस दो। ऑप्शन में देखिए प्लस माइनस दो कहाँ पे दिया है, तो देखिए ऑप्शन में ये सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो जितने भी प्रश्न हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। आपको 27 फरवरी के पेपर में यह सभी प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेगा। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है कि बिंदु माइनस तीन कमा पाँच की वाई अक्ष से दूरी पूछ रहा है। तो देखिए जो निर्देश निर्देशांक देता है तो पहले यक्स का मान होता है, वाई का मान होता है। जब वाई अक्ष का मान पूछता है तो उस समय आपको यक्स का मान खाली बताना रहता है, ठीक है। तो इसमें यक्स का मान कितना है, तो माइनस तीन है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि वाई अक्ष से दूरी क्या होगा, माइनस तीन हो जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे एक कंसेप्ट और सीख लीजिए कि यक्स अक्ष से दूरी पूछता, ठीक है, तो उस समय वाई का मान बताते हैं। यक्स अक्ष से पूछता तो वाई का मान कितना होता, पाँच होता, ठीक है। तो इन दोनों कंसेप्ट को आप जरूर सीख लीजिए, ये प्रश्न आपको हंड्रेड परसेंटेज मिलेगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए तीसरा नंबर का कि संख्या 144 के अभाज्य गुणनखंड में अभाज्य गुणनखंडों की घात घात का योग बताना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, पहले 144 का आप क्या कीजिएगा, गुणनखंड कीजिएगा। चलिए गुणनखंड करके बताते हैं। देखिए दो सात चौदह, दो दूना के चार, फिर दो से कटेगा कितने बार में, छत्तीस बार में, फिर दो से कटेगा अट्ठारह बार में, फिर दो से कटेगा नौ बार में, फिर तीन से कटेगा आपका ना, तीन से तीन बार में और तीन से एक बार में। यहाँ पे देखिए आपका दो दो कितने बार है, एक दो तीन चार, दो पे चार घात हो जाएगा, गुणे तीन, तीन पे तीन कितने बार है, दो बार, तो तीन पे दो घात दो घात हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आपसे सवाल में जो पूछा है घातों का योग पूछा है, ठीक है। तो घात यहाँ पे चार है और यहाँ पे कितना है दो है, तो इन दोनों को जोड़ दीजिए, चार दो छः हो जाएगा। तो कितना हुआ घातों का योग छः। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है। सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए जितने भी प्रश्न आपको बताने वाले हैं।
देखिए आपके सामने चौथा नंबर का सवाल है, इस सवाल को भी तैयार कर लीजिए। त्रिभुज एबीसी में यदि छः करणी में तीन सेंटीमीटर एसी दिया है, बारह सेंटीमीटर बीसी दिया है, छः सेंटीमीटर, तो कोण बी का मान पूछ रहा है। देखिए इस प्रकार से सवाल आपसे जब भी पूछे और इसमें कोण पूछे आपसे और भुजा दिया हो तो इसमें हमेशा नब्बे अंश का कोण वाला ही मान सही होता है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इसको लगाएंगे कैसे, तो देखिए तरीका यही है कि जो यहाँ पे तीन को भुजा दिया है इसमें जो सबसे बड़ी भुजा होगा उसका वर्ग कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे बारह सबसे बड़ी भुजा है तो बारह का वर्ग कीजिएगा, बराबर देखे जो छोटी दो भुजाएं रहेगी, जैसे एक ये भुजा हुआ एक ये भुजा हुआ, इसका वर्ग करके जोड़िएगा। देखिए छः करड़ी में तीन का स्क्वायर कर लीजिए, प्लस यहाँ पे छः का स्क्वायर कर लीजिए और वर्ग करके इन दोनों को हल कीजिए। देखिए दोनों पक्ष बराबर आ रहा है कि नहीं। जैसे ही दोनों पक्ष बराबर होगा तो ये पाइथागोरस प्रमेय के हिसाब से एक कोण क्या हो जाएगा, नब्बे अंश हो जाएगा। तो बारह की स्क्वायर कितना होगा, एक सौ चौवालीस। इसका करेंगे छः छः का छत्तीस, छत्तीस में तीन का गुणा कर लीजिए कितना हो जाएगा, एक सौ आठ हो जाएगा और छः का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा। देखिए एक सौ चौवालीस जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस। दोनों पक्ष जैसे ही बराबर होगा तो पाइथागोरस प्रमेय के अकॉर्डिंग ये दोनों पक्ष बराबर होता है। तुरंत आप उस कोण को क्या लगाइएगा, नब्बे अंश लगा लीजिएगा। ठीक है, इस प्रकार से सवाल जब भी मिले तो डायरेक्ट आप नब्बे अंश लगा सकते हैं। ठीक है, अब देखिए पांचवा नंबर का सवाल थोड़ा सा आप तैयार कर लीजिएगा। इस प्रकार के सवाल को आप कैसे लगाएंगे कि चित्र में बिंदु ओ का बिंदु ए तथा पी, देखिए यहाँ पे ए दिया है, पी से देखने पर अवनमन कोण आपको बताना है। देखिए अवनमन कोण का मतलब होता है कि आप ऊपर से नीचे देख रहे हैं, जैसे यहाँ पे बैठ के आप नीचे वाले भाग को देख रहे हैं, यानी इस बिंदु को देख रहे हैं। तो यहाँ पे आपका क्या है, देखिए ये ए बिंदु है, ये पी बिंदु है। ठीक है, अब यहाँ से अवनमन कोण देखने का मतलब कि देखिए ये कोण जो होता है इस कोण के बराबर होता है, ये पैंतालीस है तो ये भी आपका पैंतालीस अंश हो जाएगा। यहाँ से भी अवनमन कोण देखना है तो इस तरह खींच लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए कि इन दोनों कोणों का योग हमेशा कितना होता है, नब्बे अंश होता है। देखिए ये क्या करेंगे कि नब्बे में से साठ घटाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, तीस अंश हो जाएगा। ठीक है, अवनमन कोण को ध्यान से देख के बताइएगा, जब ये साठ है तो कितने अंश का हो जाएगा, तीस अंश का। तो अवनमन कोण कितना आया, पैंतालीस आया, और यहाँ से कितना आया, तीस अंश आया। तो इसमें आप पैंतालीस और तीस देखिए कहाँ पे दिया है क्रमशः में। ऑप्शन को लगाते समय थोड़ा ध्यान दीजिएगा, इसलिए कि दिया है पहले तीस और पैंतालीस दिया है, तो पहले ए का मान बताना है फिर पी का मान बताना है। तो ए का मान आपका पैंतालीस है तो पहले पैंतालीस होना चाहिए और बाद में आपको क्या होना चाहिए, तीस होना चाहिए। तो इसका सही जवाब बी वाला लगाइएगा, ए मत लगा के चले आइएगा कि अन्यथा आपका सवाल क्या हो जाएगा, गलती हो जाएगा। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, बहुत सिंपल सा सवाल है, ये हर साल बोर्ड के एग्जाम में पूछता है कि बहुलक वर्ग बताना है आपको कि ये सवाल दिया है आपका कि वर्ग दिया है एक से तीन, तीन से पाँच, पाँच से सात, सात से नौ और नौ से ग्यारह दिया है वर्ग अंतराल, और बारंबारता दिया है सात आठ दो दो एक। तो यहाँ पे पूछ रहा है बहुलक वर्ग, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा बारंबारता जो रहता है इसमें सबसे बड़ी संख्या जो रहेगा, सबसे बड़ी संख्या आठ है, तो यहाँ से आठ को इस तरह घेर लीजिएगा, आठ का वर्ग अंतराल कितना है, तीन पाँच है ना, तो इसका मतलब इसका सही जवाब क्या होगा, तीन पाँच होगा। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सातवां नंबर का सवाल देखिए, इस सवाल को भी तैयार कर लीजिए कि समीकरण पाँच एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस दो बराबर जीरो के मूलों का योग पूछा है। तो आपको मूलों का योग पता होना चाहिए। तो पहले इसके पहले देखिए ए का मान ये होता है और बी का मान ये है और सी का मान ये है। अब यहाँ पे मूलों का योग का जो फार्मूला होता है, ध्यान दीजिएगा, मूलों का योग बराबर माइनस बी अपान ए होता है, ये फार्मूला होता है मूलों का योग का। माइनस बी का मान कितना दिया है, माइनस तीन दिया है, तो इसे कोष्टक माइनस तीन रखिएगा, और ए का मान कितना है, पाँच है, तो पाँच कर लीजिए। देखिए माइनस माइनस इसको क्या करेगा, प्लस कर देगा, तो ये तीन बटा के कितना हो जाएगा, पाँच, और यही इसका आंसर हो जाएगा। चलिए ऑप्शन में देखिए तीन बटा के पाँच कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में ध्यान से देखेंगे तो देखिए माइनस तीन बटा के पाँच है, जबकि ये प्लस तीन बटा के पाँच है। आपका जो आंसर आ रहा है तीन बटा के पाँच प्लस में है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही लगाइएगा, बी मत लगा दीजिएगा कि आपका आंसर गलत हो जाएगा। तो आपका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल ये है। यदि तीन काट ए बराबर चार तो सेक ए का मान पूछ रहा है। यहाँ पे इस सवाल को लगाने के लिए आपको बहुत सिंपल तरीका से सिखाएंगे। यहाँ पे सवाल में देखिए आपका क्या दिया है, सवाल में दिया है कि तीन काट ए बराबर चार, तो पहले काट ए का मान ज्ञात कीजिए, काट ए बराबर कितना हो जाएगा, चार बटा के तीन हो जाएगा। ठीक है, अब काट ए का फार्मूला लिखिए। देखिए काट ए का फार्मूला आपका होता है आधार बटा के लंब होता है, आधार बटा के लंब, और काट ए का मान कितना दिया है, चार बटा के तीन दिया है। इसका मतलब आधार हुआ चार और लंब हुआ आपका तीन। देखिए जब इस प्रकार से आधार लंब पता हो जाएगा तो आपका देखिए जैसे आधार पता चल गया चार और तीन लंब पता चल गया, तो कर्ण का मान हमेशा याद रखिए, कर्ण का मान हमेशा यहाँ पे पाँच होता है। जब तीन और चार दे आधार लंब, तो इसमें कर्ण आपका क्या होता है, हमेशा पाँच होता है, इसे याद रखिएगा। इसलिए कि जो यहाँ अनुपात होता है इसमें तीन चार और पाँच का ही रेशियो बनता है हमेशा। तो तीन लंब चार आधार, तो हमेशा कर्ण कितना होता है, पाँच ही होता है। यहाँ पे आपसे पूछा है कि सेक ए, तो सेक ए का पहले फार्मूला लिखिए। देखिए सेक ए बराबर क्या हो जाएगा, आपका फार्मूला होता है कर्ण बटा के आधार होता है फार्मूला में। तो देखिए यहाँ पे कर्ण कितना है, पाँच है, आधार कितना, देखिए आधार चार है तो आधार चार, यानी कितना आंसर हो जाएगा इसका, पाँच बटा के चार। अब देखिए ऑप्शन में पाँच बटा के चार कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इस सवाल को आप जरूर लगा लीजिए।
अगला देखिए नौ नंबर का सवाल है कि समीकरण यक्स माइनस वाई बराबर दो एम यक्स प्लस वाई बराबर दो का हल होगा। इसका देखिए हल कैसे आप निकालेंगे, बहुत सिंपल सा हल होता है। अब देखिए इसको आप चाहें तो बिना लगाए हुए ट्रिक से हल कर सकते हैं। आपको बस करना क्या है कि जहाँ पे देखिए यक्स का मान जीरो दिया है, वाई का मान दो दिया है, यहाँ पे यक्स और वाई का मान दो रख के हल कीजिएगा। किस पे, मतलब कि यक्स माइनस वाई का मान रख के हल कीजिएगा। देखिए किस पे ये दो आ रहा है, देखिए जीरो में से दो घटाएंगे यानी यक्स के जगह पे जीरो रखेंगे और वाई के जगह पे दो रखेंगे तो जीरो में से दो घटाएंगे तो माइनस दो आ जाएगा। तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन तो आपका सही हो नहीं सकता है। अगला ऑप्शन देखिए कि दो में से जीरो घटाएंगे तो दो हो सकता है। अगला है कि यक्स प्लस वाई यानी कि यक्स के जगह पे दो रखिएगा, वाई के जगह पे दो रखिएगा, तो दो में जीरो जोड़ेंगे तभी पे दो होगा। तो इसका मतलब सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा इसमें कोई भी ऑप्शन आपका सही नहीं होगा, ठीक है। तो जैसे ट्रिक से बताएं, इस ट्रिक से आप इस सवाल को हल कर लीजिएगा। पूरा समीकरण आपको हल करने की ज़रूरत नहीं है। जब भी ऐसा सवाल मिले तो यहाँ पे यक्स और वाई का मान रख के देखिएगा कि आपका एक पक्ष में जो मान दिया है बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। ऐसे करके आप ट्रिक से इस सवाल को लगा सकते हैं, ठीक है। अगला सवाल आप देखिए दस नंबर का कि एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्याओं का माध्य आपको बताना है कि एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्या। तो पहले एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्या लिखिए। तो देखिए एक होगा, दो होगा, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, इस तरह एक से लेकर नौ तक की प्राकृतिक संख्या है। इसका माध्य पूछ रहा है तो देखिए माध्य बराबर क्या होता है, माध्य बराबर होता है कि सभी पदों का योग, यानी कि इन सभी को जोड़ेंगे एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ प्लस नौ अपान टोटल पदों की संख्या गिनेंगे तो टोटल पदों की संख्या नौ है, गिन लीजिए एक दो तीन चार या नौ तक है तो नौ होगा। सबको जोड़ लीजिए ऊपर, देखिए एक और दो तीन, तीन छः चार दस पाँच पंद्रह छः इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस छः अट्ठाईस और आठ छत्तीस नौ पैंतालीस, यहाँ पैंतालीस हो जाएगा बटा के नौ, नौ का भाग दीजिए नौ पचे पैंतालीस, कितने बार में कट कट रहा है, पाँच बार में। तो इसका माध्य कितना होगा, तो इसका माध्य हो गया पाँच। तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा सही होगा, तो ऑप्शन नंबर इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस सवाल को ऐसे लगाना था आपको, ठीक है। अगला ग्यारह नंबर का देखिए सवाल क्या है, यदि किसी बारंबारता बंटन का माध्य बीस दशमलव पाँच तथा माध्यिका दिया है बीस है तो उसका बहुलक आपको बताना है कि बहुलक क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए बहुलक बराबर फार्मूला क्या होता है, तो बहुलक बराबर आपका फार्मूला होता है बराबर कि तीन गुणे माध्यिका, तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, ये होता है फार्मूला, दो गुणे माध्य। अब यहाँ पे मान रख लीजिए, तीन गुणे माध्यिका का मान दिया है, देखिए माध्यिका बीस दिया है तो बीस रखिए, माइनस दो गुणे माध्य का मान बीस दशमलव पाँच है तो बीस दशमलव पाँच रखिए।
देखिए हल कीजिए तीन दुना के छः, मतलब बीस तिहाई साठ होगा माइनस इसका कर लीजिए दो पाँच दस, दो दुना के चार, मतलब कितना होगा इकतालीस होगा। अब घटा लीजिए साठ में से इकतालीस तो ये नौ होगा, पाँच में से चार के एक, यानी कितना हुआ आपका उन्नीस हुआ। तो चलिए अब उन्नीस देखते हैं, ऑप्शन में कहीं दिया है तो ऑप्शन में सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। ठीक है, जिस प्रकार से सवालों को बता रहे हैं इस प्रकार से सवालों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। अगला सवाल देखिए बारह नंबर का क्या है और इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे। चित्र में त्रिभुज ए बी सी के आधार बी सी के समांतर रेखाखंड पी क्यू खींचा गया। जैसे त्रिभुज है इसमें बी सी के समांतर पी क्यू रेखाखंड खींचा गया है। यदि पी क्यू अनुपात बी सी दिया है एक अनुपात तीन, इसका मतलब होता है कि पी क्यू बटा के बी सी जो दिया है एक बटा के तीन दिया है। ठीक है, इसका मतलब हुआ कि पी, पी क्यू का मान हुआ एक और बी सी का मान हुआ तीन, तो ए पी तथा बी पी का अनुपात पूछ रहा है। इसका मतलब ए पी और बी पी का क्या पूछ रहा है यहाँ पे, अनुपात पूछ रहा है। तो इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, तो सिंपल सा सवाल होता है। ये थेल्स प्रमेय के अनुसार देखिए क्या होता है कि ए पी बटा के पी बी बराबर पी क्यू बटा के बी सी होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपका क्या है, ए पी का मान कितना हुआ आपका यहाँ पे, तो ए पी बटा के रहने दीजिए P B, P B P Q बटा के बी सी कितना दे एक बटा के तीन, यानी अनुपात में लिखेंगे तो एक अनुपात तीन हो जाएगा। कितना होगा एक अनुपात तीन, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी इसमें भुजाओं का जो अनुपात होता है बराबर होता है। आपको ये सवाल कई बार बताए भी है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए तेरह नंबर का सवाल क्या है कि यदि 26 और 156 का लसा 156 है तो मसा ज्ञात कीजिए। इसका फार्मूला आप जरूर याद रखिएगा, इस पे आपको सवाल जरूर मिलेगा देखने के लिए। यहाँ पे होता है पहली संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, दूसरी संख्या बराबर लस गुणे मस। ये फार्मूला जरूर याद रखिएगा, ठीक है, लसा गुणे मसा। यहाँ पहली संख्या मतलब 26 है और दूसरी संख्या 156 है, बराबर लसा कितना दिया है 156 दिया तो 156 रखिए, गुणे मसा कर लीजिए। आप क्या करेंगे, मसा करेंगे। यहाँ पे हो जाएगा 26 गुणे एक सौ छप्पन, इसको पक्षांतर करेंगे तो बटा में कितना हो जाएगा एक सौ छप्पन हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा मसा हो जाएगा। क्या होगा यहाँ पे मसा। देखिए क्या होगा कि एक सौ छप्पन से एक सौ छप्पन कट जाएगा तो यहाँ पे बचेगा सिर्फ छब्बीस, यही हो जाएगा आपका मसा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा छब्बीस इसका मसा हो जाएगा। तो चलिए ऑप्शन नंबर बी वाला इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल देखिए चौदह नंबर का कि द्विघात समीकरण दो x square minus four x plus one बराबर जीरो के मूल के बारे में बताना है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे क्या होता है कि ये ए का मान होता है, ये बी का मान होता है, ये सी का मान होता है। यहाँ पे पहले विविक्तिकरण यानी कि b square minus four a c निकालिएगा। तो बी का मान कितना है माइनस चार, माइनस चार का स्क्वायर कीजिए, ठीक है, माइनस चार गुणे ए का मान कितना है दो, सी का मान कितना एक, देखिए चार का स्क्वायर करेंगे सोलह हो जाएगा, ये चार दूना के आठ हो जाएगा, घटाइएगा सोलह में से आठ तक कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। जब ये आठ आ रहा है तो इसका मतलब वास्तविक मान होगा, वास्तविक, ठीक है, और भिन्न भिन्न होगा मतलब अलग अलग होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन में देखिए सिर्फ वास्तविक और बराबर, तो मूल तो बराबर होगा नहीं, तो ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, वास्तविक नहीं, ये भी ऑप्शन नहीं होगा, वास्तविक केवल नहीं हो सकते, वास्तविक और भिन्न भिन्न होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो जैसे बताएं इस तरह इस सवाल को आप प्रैक्टिस कर लीजिए। अगला सवाल देखिए आप क्या है, पंद्रह नंबर का, कि बिंदु माइनस एक कमा माइनस तीन और पाँच कमा दो के बीच की दूरी आपको बताना है। तो पहले नंबर तो फार्मूला बता देते हैं कि दूरी का फार्मूला क्या होता है जब निर्देशांक दिया हो तो रूट में क्या होता है, x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। देखिए ये एक्स वन का मान होता है, ये वाई वन का, ये एक्स टू का, ये वाई टू का। अब मान रख के हल कर लीजिए सिर्फ। देखिए एक्स वन का मान दिया है माइनस एक, एक्स टू का मान कितना दिया है पाँच, तो माइनस पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस वाई वन का मान कितना दिया है माइनस तीन और माइनस वाई टू का मान कितना है दो, तो दो कर लीजिए, स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे कितना हो जाएगा, देखिए माइनस माइनस रहता है, जोड़ते हैं तो माइनस कितना हो जाएगा, माइनस पाँच एक छः हो जाएगा, स्क्वायर कर लीजिए यहाँ पे, ये तीन दो कितना हो जाएगा माइनस पाँच हो जाएगा, स्क्वायर कर लीजिए। और यहाँ पे देखिए छः का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा और पाँच का स्क्वायर प्लस पच्चीस हो जाएगा। एक चीज़ याद रखिएगा कि हमेशा माइनस का स्क्वायर हो चाहे प्लस का स्क्वायर हो, उसका मान प्लस में ही आता है। जोड़ लीजिए छः पाँच ग्यारह, तीन दो पाँच छः, कितना हुआ आपका करड़ी में इकसठ। अब ऑप्शन में देखिए करड़ी में इकसठ दिया कहाँ पे है, तो ऑप्शन आपका ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए सोलह नंबर का सवाल क्या है आपका कि त्रिज्या आर के एक वृत्त के कोण थीटा वाले त्रिज्या खंड के संगत चाप की लंबाई बताना है। देखिए चाप की लंबाई जो होती है सीधे फार्मूला होता है, फार्मूला देखिए आप डायरेक्ट याद रखिए, थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे, जब चाप की लंबाई पूछता है तो वहाँ पर टू पाई आर रखते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे टू पाई आर, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, बहुत सिंपल सा सवाल है कि दो समरूप त्रिभुजों की भुजाओं का अनुपात दिया है नौ अनुपात सोलह, तो इन त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात आपसे पूछ रहा है। जब क्षेत्रफलों का अनुपात पूछता है और त्रिभुज के भुजाओं का अनुपात दिया रहता है तो आपको कुछ नहीं करना है, बस इसका वर्ग कर देना है। जैसे नौ का वर्ग कर लीजिएगा, सोलह का वर्ग कर लीजिएगा। देखो नौ का वर्ग करेंगे कितना हो जाएगा इक्यासी, अनुपात में तो अनुपात में रहेगा, सोलह का स्क्वायर कितना हो जाएगा दो सौ छप्पन। तो जब भी इस तरह भुजाओं का अनुपात दे और क्षेत्रफलों का अनुपात दे तो इनके जो अनुपात भुजाओं का रहता है उसका वर्ग कर देंगे तो वही उसका क्या हो जाएगा, क्षेत्रफलों का अनुपात हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, इक्यासी अनुपात दो सौ छप्पन। ऑप्शन में देखिए डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर का सवाल देखिए, इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी यदि कोसेक ए बराबर सेक ए तो कोण ए का मान बताना है आपको। देखिए इस प्रकार का सवाल जब भी आपसे पूछे तो इसको डायरेक्ट याद रखिए कि कोसेक ए बराबर जब सेक ए देता है तो इसका मान हमेशा 45 अंश होता है, ठीक है। या इसके जगह पे आपको सवाल ये भी दे दे, कभी भी साइन ए बराबर कास ए दे, ठीक है, तभी भी इसका मान कितना लगाएंगे आप आंसर, बिना लगाए भी 45 अंश लगा दीजिएगा आंख मूंद के, आपका हंड्रेड परसेंटेज सवाल सही हो जाएगा। तो आपको इसको लगाने की भी ज़रूरत नहीं था, आपका ये कितने होगा 45 अंश आएगा, ठीक है। जब दो कोण आपस में बराबर जब भी दे, त्रिकोणमितीय अनुपात बराबर दे, तो उसका मान हमेशा 45 अंश ही होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके जितने भी 18 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आप सभी को कराए हैं, इन सवालों को जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए और अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए। जितने भी प्रश्न करा रहे हैं सभी एक प्रकार का वायरल प्रश्न करा रहे हैं, आप उन सभी वीडियो को जरूर देखा कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।